Welcome to my YouTube channel World Literature. आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Let Me Enjoy by Thomas Hardy. Thomas Hardy जो कि विक्टोरियन एरा से बिलोंग करते हैं, इनकी poem Let Me Enjoy, उसमें जो थीम है वो है कि मुझे जो है वो enjoy करने दिया जाए। मीन्स कि मेरी लाइफ में जितनी भी डिफ़िकल्टीज़ हैं, चाहे मुझे इग्नोर किया जा रहा है, चाहे मुझे जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर रही है सोसाइटी, मेरे आसपास सराउंडिंग में जितने भी ह्यूमंस हैं वो मुझे जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, सिचुएशंस मुझे एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, गॉड जो है वो मुझ पर कोई मर्सी नहीं कर रहे हैं, इंस्टेड ऑफ ऑल थिंग्स जो है ना वो मुझे जो है वो enjoy करने दिया जाए। एक्चुअली में अगर हम लोग प्रेजेंट टाइम की बात करें, हमारी सोसाइटी में क्रिटिसिज्म इतना ज़्यादा हो गया है कि हमें जो है वो अपना स्लोगन बना, बना लेना चाहिए, Let Me Enjoy, कि मुझे जो है वो अपनी लाइफ को enjoy करने दो, अपने पीस को enjoy करने दो, मुझे अपने कंफर्ट जोन्स को enjoy करने दो, या फिर जो हमें चीज़ें हैप्पी करती हैं, जो प्लेजर देती हैं, जो पीस देती हैं, इवन कि सोसाइटी चाहे उसको क्रिटिसाइज़ करे, सोसाइटी के मिथ्स उस पर अप्लाई हों, हमें जो है वो अपना स्लोगन बनाना चाहिए Let Me Enjoy, क्योंकि सोसाइटी में पॉजिटिव एंड नेगेटिव क्रिटिसिज्म दोनों होते हैं, बट मोस्टली जो है वो नेगेटिव क्रिटिसिज्म हो रहा है। मैंने literature के बहुत सारे स्टूडेंट्स को देखा है जो कि नेगेटिव क्रिटिसिज्म करते हैं। आप एक लिटरेरी स्टूडेंट्स हैं, literature के जो स्टूडेंट्स होते हैं वो पीसफुल होते हैं, काल्म होते हैं, मेंटली फिजिकली उनके हार्ट जो है वो बहुत इनोसेंट एंड सॉफ्ट होते हैं। लेकिन बहुत सारी वीडियोस होती हैं जिन पे जो है वो नेगेटिव कमेंट्स किए होते हैं कि आपकी वॉइस में मसला है, आपके यहाँ पे प्रॉब्लम है, मीन्स कि लॉट ऑफ थिंग्स के ऐसी होती हैं जिसमें जो है वो क्रिटिसाइज़ करते हैं। आपका जो पर्पज़ है आप उसको फुलफ़िल करें, आप जो है वो दूसरे को मोटिवेट करें, ना कि उसको जो है वो अपनी नेगेटिव एनर्जी देकर उसको डीमोटिवेट किया जाए। तो ये था हमारा मैसेज। वैसे ओवरऑल भी इस poem में हमें यही मैसेज मिलने वाला है कि Let Me Enjoy, कि हम जो है enjoy कैसे कर सकते हैं या फिर अपने लाइफ को enjoy करना चाहिए जितनी भी हार्डशिप्स हैं, डिफ़िकल्टीज़ हैं। Thomas hardy क्योंकि विक्टोरियन एरा से बिलोंग करते हैं, तो विक्टोरियन एरा में क्या हो रहा था उस टाइम पे, skepticism जो था वो पीक पे था, रिलीजियस वैल्यूज़ से जो है ना वो लोग दूर हो रहे थे, डिस्टेंस आ रहा था रिलीजियस वैल्यूज़ और ट्रेडिशंस और उस टाइम के जितने भी ह्यूमंस थे उनमें। तो राइटर्स ने भी वहीं से टर्न किया और डिफरेंट चीज़ों, डिफरेंट जॉनर्स पे जो है वो लिखना स्टार्ट किया। इसी तरह Thomas Hardy ने भी उसी skepticism को लेकर विक्टोरियन इरा के अकॉर्डिंग जो है ना Let Me Enjoy को लिखा है। सबसे पहले जो है वो अपने राइटर को डिस्कस करते हैं, देन जो है वो poem की लाइन बाय लाइन explanation डिस्कस करेंगे और उसका मेजर थीम एंड ओवरऑल इसका जो है वो एक हम साइनॉप्सिस भी निकालेंगे।
राइटर की बर्थ हुई थी Thomas hardy की 2 जून 1840 में और इनकी डेथ हुई थी 11 जनवरी 1928 में। english नॉवेलिस्ट थे, पोइट थे, विक्टोरियन रियलिस्ट थे और जॉर्ज इलियट की ट्रेडिशन को जो है ये फॉलो करते थे। ये पोइट्री और नॉवेल्स में अपने इंस्पिरेशन रखते थे रोमांटिसिज्म से और विलियम वर्ड्सवर्थ जो कि पोइट हैं रोमांटिसिज्म में, उनसे बहुत ज़्यादा इंस्पायर्ड थे। Thomas hardy ने ये जो poem है Let Me Enjoy को जो है वो एक ग्रुप ऑफ पोइम्स था जिसको टाइटल दिया गया था a set of country song, उसके साथ इसको पब्लिश करवाया था। अब poem की line by line explanation start करते हैं। बहुत ही सिंपल इजी poem है, इसका थीम भी बहुत सिंपल है। फर्स्ट लाइन है let me enjoy the earth no less because the all enacting might that fashion forth its loveliness had other aims than my delight. In first four lines में जो फर्स्ट स्टैंजा की नरेटर या फिर हमारा जो स्पीकर है वो इसमें नरेट करता है poem में कि मुझे जो है वो नेचर को enjoy करने दो, मुझे जो है वो अर्थ को enjoy करने दो। इस नेचर में जितने भी ब्यूटीफुल थिंग्स हैं, जितनी भी प्योरिटी है, उन सबको मुझे enjoy करने दो। और इसका जो क्रिएटर है उसको जो है वो मेरे बारे में कोई केयर नहीं है या फिर मेरी हैप्पीनेस किस चीज़ में है उस बारे में कोई केयर नहीं है गॉड को। अगर गॉड को मेरी कोई फ़िक्र नहीं है, मेरी कोई केयर नहीं है, गॉड को मुझसे कोई लव नहीं है जो कि मेरा क्रिएटर है, इस नेचर का क्रिएटर है, तब भी जो है ना वो मुझे enjoy करने दो इस अर्थ को। क्योंकि अगर हम अपनी डिफ़िकल्टीज़ को देखते रहेंगे, अपने ग्रीफ में रहेंगे, अपने सोरोज़ में रहेंगे या फिर चीज़ों को लेमेंट करते रहेंगे, तो हम जो है वो लाइफ के अंदर डिफरेंट गोल्स को अचीव नहीं कर सकते हैं। नेचर के अंदर जो लवलीनेस है, लाइफ के अंदर जो लवलीनेस है, उसको enjoy हम नहीं कर सकते हैं। सेकेंड स्टेंजा में राइटर कहता है about my path there flits a fair who throws me not a word or sign, I will charm me with her ignoring air and laud the lips, laud the lips not meant for mine. Second stanza की जो फोर लाइंस हैं इसमें जो स्पीकर है वो एक गर्ल को यहाँ पे मेंशन करते हैं कि मैं टाउन में जाता हूँ, मेरे सामने से एक ब्यूटीफुल गर्ल जो है ना वो गुजरती है और वो जो गर्ल है वो मुझे इग्नोर करती है और उसका इग्नोर करना भी जो है ना वो मुझे बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। मीन्स कि वो गर्ल जिसको मैं अप्रोच नहीं कर सकता हूँ उसके लिप्स को मैं दूर से ही, डिस्टेंस से ही अडोर करता हूँ, उनको अप्रिशिएट करता हूँ, उनकी जो है वो मैं तारीफ़ करता हूँ, या फिर उस गर्ल के मुझे इग्नोर करने पे भी मुझे जो है वो कोई ग्रीफ नहीं है, इवन कि मुझे उसका इग्नोर करना भी अच्छा लग रहा है। मीन्स कि लाइफ में इतने पॉजिटिविटी होना भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
थर्ड स्टेंजा में राइटर कहता है, From manuscripts of moving song inspired by scenes and dreams unknown, I will pour out raptures that belong to others as they were my own. कि मैं जो है वो मैनुस्क्रिप्ट्स को पढ़ता हूँ, सॉन्ग्स को पढ़ता हूँ, डिफरेंट जो आर्टिस्ट हैं उनका काम देखता हूँ, उन्होंने जो मैनुस्क्रिप्ट्स बनाए होते हैं या फिर उन्होंने जितनी भी पेंटिंग्स की होती हैं, मैं उनको अप्रिशिएट करता हूँ। इवन कि मैं जो है वो उनसे बिलोंग भी नहीं करता हूँ, लेकिन मेरे अंदर जो पॉजिटिविटी है, लाइफ को enjoy करने का जो मेरे अंदर एम है, वो मुझे हमेशा जो है वो मोटिवेट करता रहता है। लास्ट स्टेंजा में कहते हैं writer, and some day hence towards paradise and all its blessed, if such should be, I will lift glad afar off eyes, though it contains no place for me. कि यहाँ पे जो है ना फ्यूचर के बारे में बात की जाती है, पैराडाइज की बात की जाती है, आफ्टर लाइफ की बात की जाती है कि वहाँ पे डिफरेंट ह्यूमन बींग्स होंगे हेवन में, पैराडाइज में। इवन के जो है ना मैं उनकी तरफ देखूंगा कि मैं भी जो है वो मुझे एक्सेप्ट कर लें, मैं भी मुझे इनवाइट कर लें, इवन के जो है ना मुझे पैराडाइज में भी वेलकम नहीं किया जाएगा। हमारी जो सोसाइटी है इसके अंदर क्योंकि एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ इतना किया जाता है in positive and negative ways, बहुत के ये दोनों जो क्रिटिसिज्म है वो बहुत हमारी सोसाइटी को इम्ब्रेस करते हैं। हमने जो है वो अगर अपने आसपास सराउंडिंग में देखें, अगर हम कुछ अच्छा कर रहे हैं तो उनमें से कुछ टेन परसेंट होंगे जो हमें पॉजिटिव फीडबैक देंगे, जिससे जो है वो हमें मोटिवेशन मिलती है कि हमें जो है ना वो फर्दर अचीवमेंट्स जो है ना अपनी लाइफ में करनी है। यहाँ पे हार्ड वर्क और करना चाहिए हमें। बट उसमें से नाइन्टी परसेंट ऐसे लोग होते हैं जो कि हमारी जो सक्सेस है उसको देख नहीं सकते हैं, हमें नेगेटिव वे में क्रिटिसाइज़ करते हैं। इवन के अगर हम लोग सोशल मीडिया को देखें, वहाँ पे कितना ज़्यादा जो है वो क्रिटिसिज्म हो रहा है। हम पॉजिटिव फीडबैक भी दे सकते हैं, अगर हम एटलीस्ट पॉजिटिव फीडबैक किसी को नहीं दे सकते हैं तो हमें जो है वो नेगेटिव फीडबैक भी नहीं देना चाहिए। नेगेटिव फीडबैक देने से होता क्या है, हमारी खुद की एनर्जी जो है वो वेस्ट होती है, हमारे जो खुद के नेगेटिव एलिमेंट्स हैं वो और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाते हैं और हमारे अंदर की जो नेगेटिविटी है और डे बाय डे जो है वो स्ट्रॉन्ग होती जाती है। और इस poem के अंदर क्या मैसेज था कि अगर हमारा क्रिएटर या फिर हमारा जो गॉड है वो हम पे अभी मर्सी नहीं भी कर रहा है, या फिर गॉड को जो है वो हमें इग्नोर गॉड ने किया हुआ है, या फिर हमारी लाइफ में बहुत सारे ऐसे ह्यूमंस होते हैं वो भी हमें इग्नोर करते हैं, उनके इग्नोर करने को इतना सीरियस लेने के बजाय हमें जो है वो लाइफ में कहीं ना कहीं ब्यूटी को फाइंड आउट करना चाहिए, कहीं ना कहीं हैप्पीनेस को, प्लेजर्स को, डिफरेंट चीज़ों को जो है ना इन पॉजिटिव वे जो है वो देखना चाहिए। आई होप कि इस poem का जो मेजर थीम है वो आपको समझ आया होगा और हमने जो है वो सोसाइटी को डिस्कस किया है, उन चीज़ों को आप अडॉप्ट करेंगे और आप जो है वो अगर पॉजिटिव फीडबैक नहीं दे सकते तो एटलीस्ट नेगेटिव फीडबैक देना भी छोड़ देंगे। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.